Mathematics के इस क्लास में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग देखेंगे partial fraction. तो partial fraction के थ्रू आप integration फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी कुछ स्पेशल केस होता है जो अगर आप समझ जाते हैं और पहचान जाते हैं तो आप बहुत ही आसानी से आ, उस integration को सोल्व कर सकते हैं। जैसे आ, आप लोग को पता होगा कि अगर एग्जामिनेशन में किस तरह का question आता है तो उस पर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं। उसी तरह से यहाँ पर है कि अगर जो integration दिया हुआ है और आप समझ जाएं कि वह partial fraction पे है तो बहुत ही आसानी से उस question को सोल्व कर सकते हैं। तो पहचानेंगे कैसे? तो यहाँ पर देखिए हम कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, कुछ आप लोग का उस टाइप का integration का question है। The integral of the types. देखिए यहाँ पर जो आप लोग का पहला है तो सबसे पहले पहचानने का जो आइडेंटिफिकेशन का तरीका है, ये देखिए दोनों इनटू में है, यानी अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आ जाएगा और partial fraction में कभी भी रूट यूज नहीं होता है, ध्यान रखिएगा। कोई भी question में अगर रूट नहीं है, ना ही ऊपर है, ना ही न्यूमरेटर में है, ना ही डिनोमिनेटर में है, तो या तो उस question को आप लोग फैक्टर के फॉर्म में अगर कन्वर्ट कर देते हैं जिसमें एक आप लोग का क्या है लीनियर है और दूसरा अगर क्वाड्रेटिक भी आता है तो चलेगा, या दोनों हमारा लीनियर आ जाए। तो ऐसे question को हम लोग partial fraction से अगर सोल्व करते हैं तो बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। और देखिए दो टर्म का यहाँ पर क्या है मल्टीपल है। दूसरा question कहता है कि एक आपका लीनियर है और दूसरा क्या है क्वाड्रेटिक। अगर इसको आप सोल्व करेंगे तो क्वाड्रेटिक आएगा और ये वैसा क्वाड्रेटिक है जिसका ये तो खैर स्क्वायर का है, ये ध्यान क्वाड्रेटिक है लेकिन ये स्क्वायर में है। तो अगर एक स्क्वायर है और एक आपका क्या है बिना स्क्वायर का है, तो ये इसका टाइप होता है कि हम लोग ऐसे question को कैसे सोल्व करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोनों आप लोग का क्या फैक्टर में है लेकिन एक स्क्वायर में है एक विदाउट स्क्वायर है। अगर विदाउट स्क्वायर होगा तो उसके लिए अलग रूल होगा, अगर स्क्वायर होगा उसका होल स्क्वायर होगा तो उसके लिए अलग रूल है। और यहाँ पर देखिए तीसरा जो आप लोग का क्वाड्रेटिक में है, है ना, और यहाँ स्क्वायर में है और नीचे भी एक क्या है एक लीनियर में है और एक क्वाड्रेटिक में है, और ये क्वाड्रेटिक को आप लोग फैक्टर में तोड़ नहीं सकते। तो ऐसे question को ही हम लोग बोलते हैं partial fraction पे ये सेट है। कहता है can be evaluated, can be evaluated using the method of partial fraction. तो ऐसे question को हम लोग क्या कर सकते हैं, इवेल्युएट कर सकते हैं using the method of the partial fraction.
तो सबसे पहला जो आप लोग का कंसेप्ट है, आपको पहचानना होगा कि वह question partial fraction पे है या नहीं है। तो उसका आइडेंटिफिकेशन कैसे होगा? तो कुछ नंबर ऑफ question यानी कुछ question आप जब बनाइएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि ऐसे question को ही हम लोग बोलते हैं कि partial fraction पे सेट है। अब यहाँ पर भी दो कंडीशंस है। If the degree of numerator is greater than the degree of denominator, right. जैसे यहाँ पर हमारा क्या है, मान लेते हैं कि एक्स स्क्वायर है और divided by x plus one है। तो ऐसे question जहाँ पे हमारा क्या हो, न्यूमिनेटर, डिग्री ऑफ न्यूमिनेटर क्या है, यहाँ पर देखिए अगर न्यूमिनेटर की बात करते हैं तो यहाँ स्क्वायर है और यहाँ मैक्सिमम पावर एक्स का क्या है, वन है, यानी न्यूमिनेटर का पावर क्या है, टू है, और डिनोमिनेटर का पावर क्या है, मैक्सिमम वन है। वेरिएबल का देखेंगे एक्स का, तो यहाँ पर क्या है, न्यूमिनेटर का पावर ज़्यादा है, यही बोल रहा है degree of numerator greater than the degree of denominator, then use the long divisions. तब हम लोग क्या करेंगे, लॉन्ग डिवीजन करेंगे and the express the given fraction as a proper, uh, fraction. तो प्रॉपर fraction पे हम लोग उसको सेट करेंगे। तो प्रॉपर fraction पे कैसे सेट करेंगे, अभी आपको बस इतना ही समझना है कि न्यूमिनेटर में अगर पावर ज़्यादा है और डिनोमिनेटर में पावर कम है या बराबर है, तो ऐसे केस में हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट partial fraction नहीं लगाएंगे, उसको लॉन्ग हैंड डिवीजन पे पहले सेट कर देंगे question को, तब यानी उसको हम प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करेंगे, तब जाकर उसका हम partial fraction, अ, अ, का मेथड यूज करेंगे, तब जाकर question सोल्व होगा। तो आगे के question में हम आपको दिखाएंगे कि वो प्रॉपर fraction नहीं है, आपको कैसे प्रॉपर fraction कन्वर्ट करना है। लॉन्ग हैंड डिवीजन्स जो यहाँ पर मेथड है, तो कहता है proper fraction can be expressed as the sum of the partial fraction. तो प्रॉपर fraction जो आप लोग का question रहेगा उसको क्या करना है, as the sum of the partial fraction, और उसको sum of the partial fraction पे कन्वर्ट करना है। तो किस तरह का question होगा, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहाँ पर आप लोग का देखिए तीन आप लोग का, आ, टाइप दिया हुआ है। तो पहला कहता है कि अगर question हमारा इस तरह का है, question हमारा इस तरह का है, यानी P x plus Q divided by x minus A x minus B, तो इसके जगह पर क्या लिख सकते हैं, ए by एक्स माइनस, अगर दो का मल्टीपल है, यहाँ पर क्या है, दो का मल्टीपल है, यानी x minus A x minus B, तो A by x minus A plus B by x minus B. अगर यही question आप आपका थ्री का मल्टीपल होता है, क्या होता है, थ्री का मल्टीपल होता है इस तरह से, मान लेते हैं that is one by x minus one, x minus two और एक्स माइनस थ्री, और इसका क्या कहता है, integration फाइंड आउट कर बोलता है। तो ये भी partial fraction पे है। यहाँ पर देखिए पी एक्स प्लस क्यू की जगह वन भी हो सकता है, टू एक्स प्लस थ्री भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इसको अगर हम लोग सेट करेंगे तो a by x minus one plus b by x minus two और plus c by x minus three, अगर चार इंटू में होगा तो डी तक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए किसी में भी पावर नहीं था, ना इसमें पावर है ना ही इसमें पावर है। तो अगर विदाउट पावर का है तो हम लोग डायरेक्ट इस तरह से एक्सपेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए पी एक्स प्लस क्यू, यहाँ पर टू एक्स प्लस थ्री भी हो सकता था या कुछ भी नहीं हो, सिर्फ डी एक्स हो। अगर डी एक्स हो तो वन होगा। तो ये ध्यान रखना है कि पी एक्स प्लस क्यू का मतलब है यहाँ पर कोई भी लीनियर फंक्शन हो सकता है या फिर कोई भी कांस्टेंट वैल्यू हो सकता है या सिर्फ टू एक्स हो सकता है या कुछ भी नहीं हो सकता है। लेकिन ध्यान रखना है डिनोमिनेटर में क्या होगा कि जो भी होगा इनटू में होगा और उसका पावर एक से ज़्यादा नहीं हो, तब हम लोग इस तरह से उस question को सेट करके integration निकालेंगे। तो देखिए आपका क्या होता है, वन by एक्स का लॉग एक्स। तो यहाँ पर से बहुत आसानी से question हम बना सकते हैं। यानी question देखकर हमको समझ लेना है कि वो partial fraction पे है या नहीं है। और पहला आइडेंटिफाई, अगर ऊपर या नीचे कहीं भी रूट होगा तो ये सोच देना, छोड़ देना है कि partial fraction पे आएगा। तो अगर ना ही ऊपर रूट है और ना ही नीचे रूट है, अगर क्वाड्रेटिक में भी कोई है लेकिन अगर उसको हम फैक्टर में तोड़ सकते हैं तो भी वो partial fraction पे सेट हो जाएगा। दूसरा question कहता है कि अगर आप लोग का इस तरह से one by x minus two का होल स्क्वायर और इंटू एक्स माइनस वन, तो ऐसे question को यहाँ पर देखिए कहता है p x plus q divided by, यहाँ पर देखिए पावर क्या है, टू है, टू के लिए ही होगा, और एक्स माइनस वन। तो ऐसे question को अगर हम लोग सेट करेंगे तो सबसे पहले a by x minus two लिखाएगा plus b by x minus two का होल स्क्वायर, यानी पहला बार क्या होगा विदाउट पावर और सेकेंड बार maximum power plus c by x minus one, इस तरह से। तो यही यहाँ पर आप लोग को लिख कर दिखाया है। और देखिए ऊपर हम वन लिए हैं, लेकिन यहाँ पर क्या रहा p x plus q, one के जगह पर क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, अगर चाहे तो आप लोग का टू एक्स प्लस थ्री भी हो सकता है, या फिर सिर्फ थ्री हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, यानी p x q, p x, p x plus q के प्लेस पे। तो ध्यान क्या रखना है कि अगर डिनोमिनेटर में अगर कोई फैक्टर है उसका स्क्वायर है तो स्क्वायर है तो ए, एक बार क्या होता है वो सिंगल टर्म में लिखा जाता है और दूसरा बार स्क्वायर में लिखा जाता है, और हर के बाद आपका क्या होता है ए बी सी जो आप एज्यूम करें वो आप, आप खुद एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। अब तीसरा केस कहता है देखिए आप लोग का तीसरा केस सबसे लास्ट में दिया हुआ है। मान लेते हैं कि एक जो आप लोग का इक्वेशन है यहाँ पर से ब्रैकेट क्लोज होगा। तो अगर हमारा कोई भी टर्म मान लेते हैं कि टू एक्स प्लस थ्री है और divided by x minus one है और into x square plus two है, तो एक्स स्क्वायर प्लस टू है तो इसका आप लोग फैक्टर नहीं ब्रेक कर सकते, यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो फैक्टर में नहीं आए तो उस केस के लिए आप लोग का क्या होगा, पहला में तो कोई दिक्कत नहीं, ए by एक्स माइनस वन लिख देंगे, ठीक है, क्योंकि वो आपका क्या था, लीनियर पावर था, plus b x plus c, यहाँ पर क्वाड्रेटिक है तो बी एक्स प्लस सी और आप क्या लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस टू। तो ये आप लोग का क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सेट कर, यानी ऐसे question को partial fraction में हम लोग सेट करते हैं। यहाँ क्या दिखा, the proper fraction can be expressed as the sum of the partial, यहाँ पर देखिए sum of the partial fractions, तो sum of the partial fraction अगर बोला जाता है तो यहाँ पर हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पर सम ऑफ partial fraction में यही देखिए आप लोग का जो बीच में जो टर्म आ रहा है प्लस, इसी को हम लोग बोलते हैं सम ऑफ partial fraction पे सेट करना है। तो ये तीनों टाइप पे हम question बताएंगे एक एक करके, आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि प-, सबसे पहला क्या है, identify the question on, uh, partial fraction और नॉट। अगर partial fraction पे नहीं है तब तो कोई बात नहीं है, तो कैसे नहीं होगा, तो अगर ऐसा टाइप अगर नहीं है तो वो partial fraction पे नहीं होगा। हाँ, एक और हो सकता है, जैसे है आ, x square plus four x plus four, ये हमारा partial fraction पे जा सकता है। क्यों जा सकता है, इसको आप लोग लिख सकते हैं one by x plus two का होल स्क्वायर, तो ये आप लोग का वहाँ पे सेट हो सकता है, या प्लस माइनस पे आ जाए तो और अच्छा है। तो आप ध्यान रखिएगा कि आपको कैसा question मिल रहा है। तो कुछ question हम इसके नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आएंगे और जिसमें आपको बताएंगे कि partial fraction का ये question है और इसको कैसे इस मेथड पर सेट करेंगे और ए बी का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और उस question को कैसे सोल्व करेंगे। अगर ऐसा question है तो ए बी सी का वैल्यू कैसे फाइंड आउट होगा, अगर ऐसा question है तो ए बी सी का वैल्यू कैसे फाइंड आउट होगा और कैसे उसका integration फाइंड आउट कीजिएगा। तो आप हमारे लेक्चर के साथ बने रहें। अभी भी समय है, जो विद्यार्थी चैनल को ज्वाइन नहीं किए वो ज्वाइन कर ले, और हमारा कोई भी लेक्चर फ्री में नहीं आएगा, क्योंकि हम मेहनत करते हैं तो हम उसका कॉस्ट आपसे लेंगे ही, क्योंकि बहुत ही मिनिमम कॉस्ट है। आपको भी पता है कि 159 अगर हम आप पेड कर रहे हैं तो हमारे पास सिर्फ निन्यानवे रुपया ही अप्रॉक्स आ रहा है। 59 रुपीज़ आपका यूट्यूब काटता है।
तो चूँकि आप पैसा देते हैं तो आपको इंटरेस्ट भी आएगा पढ़ने में। और BCA first semester, second semester, third semester, fourth semester सारा का mathematics हम आपको बताएंगे। और अगर हमें टाइम मिलता है और आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो फिजिक्स का भी हम बना देंगे। तो चलिए नेक्स्ट question में हम बात करेंगे एग्जाम्पल ऑफ partial fraction. यहाँ पर थ्री टाइप का लिए हैं, तीनों टाइप पे कुछ question हम बनाएंगे, कुछ question आपको बनाने के लिए देंगे, तो आप बनाइएगा और आंसर कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिएगा, तो हम चेक कर बताएंगे आपका आंसर करेक्ट है या गलत है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं एग्जाम्पल के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।